lotus ayurveda India में आपका स्वागत है। मैं हूं utpal chaudhary। आज हम बात करेंगे munakka की। सर्दियों में munakka किस तरह खाया जाए जिससे आपको फ़ायदा होगा, तो आइए शुरू करते हैं। सर्दियों में munakka खाना सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। munakka में एंटीबैक्टीरियल, बीटा कैरोटीन जैसे गुण पाए जाते हैं। इसके अलावा munakka में कैल्शियम, आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम और फाइबर की मात्रा भी काफ़ी अधिक होती है। इसलिए आपको अपनी डाइट में munakka को ज़रूर शामिल करना चाहिए। नियमित रूप से munakka खाने से ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद मिल सकती है। इससे अपच, मतली और उल्टी जैसी समस्याओं में भी आराम मिल सकता है। खासकर सर्दियों में munakka खाना अधिक लाभकारी होता है क्योंकि मुनक्के की तासीर गर्म होती है। इससे शरीर में गर्माहट बनी रहती है, शरीर को पर्याप्त एनर्जी और ताकत मिलती है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर munakka कैसे खाना चाहिए या फिर सर्दी में munakka कैसे खाएं, तो मैं आपको बता रहा हूँ। munakka खाने का सबसे साधारण साधारण तरीका है सीधे तौर पर खाना होता है। आप munakka लें और इसे सीधे तौर पर खा लें। इसके लिए आप दो तीन munakka लें, इसे सीधे खा लें। आप एक दिन में एक दो बार munakka खा सकते हैं। सर्दियों में दिन में दो बार munakka खाना फ़ायदेमंद हो सकता है। जिस तरह किशमिश को पानी में भिगोकर खाते हैं, उसी तरह munakka को भी पानी में भिगोकर खाया जा सकता है। इसके लिए आप दो तीन munakka लें, इसे रात भर पानी में भिगो कर रख दें, सुबह इनका सेवन कर लें। आप सुबह सुबह खाली पेट भिगोए हुए munakka को खा सकते हैं। रोज़ाना पानी में भिगोए हुए munakka खाने से आपको काफ़ी लाभ मिल सकता है। आप चाहें तो सुबह munakka को पानी में भिगोकर शाम के समय भी खा सकते हैं। आप munakka को दूध में भिगोकर भी खा सकते हैं। इसके लिए आप दो तीन munakka लें, इसे रात भर एक गिलास पानी में डालकर रख दें, फिर सुबह उठकर दूध में भीगे हुए munakka का सेवन कर लें। रोज़ाना दूध में भीगे हुए munakka खाने से आपकी सेहत को काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है। रोज़ाना दूध में भीगे हुए munakka खाने से आपको पेट से जुड़ी समस्याओं में आराम मिल सकता है। इससे कब्ज को दूर करने में मदद मिल सकती है।
आप munakka को दूध में उबालकर भी खा सकते हैं। इसके लिए आप एक गिलास दूध लें, इसमें तीन चार munakka डालें और फिर इसे अच्छी तरह से उबाल लें। आप दूध में उबले हुए munakka रात को सोते समय खा सकते हैं। रोज रोज़ाना रात को दूध में उबले हुए मुनक्के को खाने से आपकी कई समस्याएं दूर होंगी। इससे आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, आयरन की कमी दूर होगी और कब्ज में भी आराम मिलेगा। सर्दियों में हलवा खाना अधिकतर लोगों को पसंद होता है। हम सभी सर्दियों में गाजर का हलवा खाते हैं। आप चाहें तो मुनक्के का भी हलवा सर्दियों में खा सकते हैं। यानी सर्दियों में munakka को हलवे के रूप में खाया जा सकता है। इसके लिए आप munakka लें, इसको ग्राइंड कर लें और फिर इसका हलवा बना लें। आप सर्दियों में कभी-कभार मुनक्के का हलवा खा सकते हैं। आप चाहें तो मुनक्के को गाजर सूजी के हलवे में भी डालकर खा सकते थे। तो ये था मुनक्के खाने का फ़ायदा। सर्दियों में किस तरह munakka खाना चाहिए जिससे आपको फ़ायदा हो। तो ये वीडियो मैंने आपको बनाया, आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो हमारा वीडियो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।